प्रश्न एक, भाग तथ्य से गुना तथ्य को लिखें। तो प्रश्न एक का छः भागा तीन बराबर दो, छः भागा तीन बराबर दो, ठीक है, यानी छः को तीन से भाग देने पर कितना आता है दो। तो ये दिया हुआ है, गुना तथ्य लिखना है। तो देखिए तीन दूना छः, तीन और दो को गुना कर दें तो छः आता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा तीन गुना दो बराबर छः। यानी ये भाग तथ्य दिया हुआ था, गुना तथ्य लिखना है। तो तो देखिए छः को तीन से भाग देने पे दो आता है, तो तीन दो तीन को दो से गुना करेंगे तो छः आ जाएगा, तो इन दोनों को गुना कर देंगे तो तीन गुना दो बराबर छः। तो ये हो गया गुना तथ्य। तो बस इस तरह से इसको हल कर देना है। ख में है आठ भागा चार बराबर दो, आठ भागा चार बराबर दो, तो आठ को चार से भाग देने पर कितना आ रहा है दो, तो देखिए चार दूना आठ, तो चार गुना दो बराबर आठ, तो ये दोनों को गुना कर दें, ये दोनों को गुना करने पे आठ आएगा, ठीक है, चार दूना आठ, तो ये हो गया गुना तथ्य। तो बस ये दोनों को गुना कर देना, जैसे इसमें तीन दूना छः, इसी तरह चार दूना आठ। ग बारह भागा तीन बराबर चार, तो इसका गुना तथ्य क्या हो जाएगा तीन गुना चार, देखिए तीन चौक बारह, तीन गुना चार बराबर बारह, तीन चौक बारह, बारह भागा तीन यानी बारह को तीन से भाग देने पे चार आता है, तो तीन को चार से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा बारह, तो ये हो गया गुना तथ्य। घ बीस भागा चार बराबर पाँच, तो इसका गुना तथ्य हो जाएगा, तो बीस को चार से भाग देने पे पाँच आता है, तो चार पचे चार गुना पाँच, चार पचे बीस, चार गुना पाँच कर देंगे तो बीस आ बीस आ जाएगा, तो गुना तथ्य हो गया चार गुना पाँच बराबर बीस। अड़ा चौबीस भागा छः बराबर चार, चौबीस को छः से भाग देने पे चार आता है, तो छः गुना चार यानी छः चौक चौबीस, छः चौक चौबीस। च, तो च में है अठारह भागा तीन बराबर छः, यानी अठारह को तीन से भाग देने पे छः आता है, तो देखिए तीन छः अठारह, तीन को छः से गुना करेंगे तो इसका गुना तत्व हो गया तीन गुना छः बराबर अठारह, तीन छः अठारह। छः बत्तीस भागा आठ बराबर चार, तो बत्तीस को आठ से भाग देने पे चार आता है, तो इसका गुना तथ्य हो गया आठ चौक बत्तीस, आठ गुना चार, आठ को चार से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा बत्तीस, आठ चौक बत्तीस। ज बत्तीस भागा चार बराबर आठ, बत्तीस को चार से भाग देने पे आठ आता है, तो इसका गुना तथ्य हो जाएगा चार अठी बत्तीस, यानी चार गुना आठ। देखिए चार को आठ से गुना कर देंगे तो चार अठी बत्तीस। झ छत्तीस भागा नौ बराबर चार, यानी छत्तीस को नौ से भाग देने पे चार आता है, तो इसका गुना तथ्य, तो छत्तीस को नौ से भाग देने पे कितना आता है चार, तो नौ चौक छत्तीस, तो गुना तथ्य क्या हो जाएगा नौ गुना चार बराबर छत्तीस। तो इस तरह से प्रश्न एक हल कर लेंगे। प्रश्न दो, गुना तथ्य से भाग तथ्यों को लिखें। तो प्रश्न दो का सात गुना तीन बराबर इक्कीस, तो यहाँ पे गुना तथ्य दिया हुआ है, देखिए सात या इक्कीस गुना तथ्य दिया हुआ है, भाग तथ्यों को लिखना है। तो इसका भाग तथ्य होगा, देखिए इक्कीस को सात से भाग देंगे, इक्कीस भागा सात बराबर कितना आ जाएगा तीन। इक्कीस को सात से भाग देंगे तो तीन आएगा, सात या इक्कीस, इक्कीस को सात से भाग देने पे कितना आएगा तीन, क्योंकि सत का सात, सात दूनी चौदह, सात तिया इक्कीस, सात को सात का पहाड़ा तीन बार पढ़ते हैं तो इक्कीस आता है, तो इक्कीस को सात से भाग देंगे तो तीन आएगा। ठीक है, तो इक्कीस भागा सात बराबर तीन, और तो यहाँ पे और लिखेंगे तो एक और हो जाएगा। अब देखिए इक्कीस को, तो इक्कीस को पहले सात से भाग दिए तो तीन आया, अब इक्कीस को तीन से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा सात। इक्कीस को तीन से भाग देंगे तो सात आएगा, क्योंकि तीन सते इक्कीस, तीन तीन का पहाड़ा सात बार पढ़ेंगे तो इक्कीस आता है। तो इक्कीस को पहले सात से भाग देंगे तो तीन आएगा, फिर इक्कीस को तीन से भाग देंगे तो सात आएगा। तो देखिए भाग तथ्य ये दोनों इसका उत्तर हो जाएगा, इक्कीस भागा सात बराबर तीन, इक्कीस भागा तीन बराबर सात। तो इस तरह से इसको हल करेंगे। ख छः गुना तीन बराबर अट्ठारह, छः तिया अठारह, तो इसका भाग तथ्य क्या हो जाएगा अट्ठारह भागा छः, देखिए छः तिया अठारह, तो अठारह को छः से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा तीन, तीन आ जाएगा।
और और अठारह को अब तीन से भाग देंगे तो कितना आएगा, छः आएगा। तीन छः अठारह, छः तिया अठारह, ठीक है। तो इस तरह से छः तिया अठारह, तो छः से अठारह को भाग देंगे तो तीन, तीन से अठारह को भाग देंगे तो छः। ग पाँच गुना सात बराबर पैंतीस, पाँच सते पैंतीस, तो पैंतीस को, तो इसका भाग तथ्य हो जाएगा, पैंतीस को पाँच से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, सात, और पैंतीस को सात से भाग देंगे तो पाँच आएगा। तो इसका भाग तथ्य देखिए दो, ये दोनों हो जाएगा, पैंतीस को पाँच से भाग देंगे तो पाँच सते पैंतीस, सात पचे पैंतीस, सात से भाग देंगे तो पाँच, और पैंतीस को पाँच से भाग देंगे तो सात, तो पैंतीस को पाँच से भाग देंगे तो सात आएगा, पैंतीस को सात से भाग देंगे तो पाँच आएगा। घ नौ गुना पाँच बराबर पैंतालीस, नौ गुना पाँच बराबर पैंतालीस, तो इसका भाग तथ्य हो जाएगा पैंतालीस भागा नौ, यानी पैंतालीस को नौ से भाग देंगे तो पाँच आएगा, और पैंतालीस को पाँच से भाग देंगे तो कितना आएगा, नौ, नौ से भाग देंगे तो पाँच आएगा, पैंतालीस को नौ से भाग देंगे तो पाँच, पैंतालीस को पाँच से भाग देंगे तो नौ आएगा। तो ये हो गया इसका भाग तथ्य। अड़ा आठ गुना पाँच बराबर चालीस, तो इसका भाग तथ्य हो जाएगा, यानी आठ, आठ पचे चालीस, देखिए दिया हुआ है आठ गुना पाँच बराबर चालीस, तो चालीस को आठ से भाग देंगे तो पाँच आएगा, आठ पचे चालीस, और चालीस को पाँच से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, आठ पचे अठी चालीस, ठीक है। तो ये दोनों हो जाएगा इसका भाग तथ्य। छः आठ गुना सात बराबर छप्पन, तो इसका भाग तथ्य हो जाएगा छप्पन को आठ से भाग देंगे तो कितना आएगा, आठ सते छप्पन, सात आएगा। छप्पन को आठ से भाग देंगे तो सात आएगा, और छप्पन को सात से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, आठ, छः, नौ गुना आठ बराबर बहत्तर, नौ आठी बहत्तर, ये दिया हुआ है गुना तथ्य, तो भाग तथ्य लिखना है तो बहत्तर को नौ से भाग देंगे तो आठ, बहत्तर को नौ से भाग देंगे तो आठ, और बहत्तर को अगर आठ से भाग देंगे तो नौ आएगा, आठ नौ बहत्तर। जा आठ गुना छः बराबर अड़तालीस, यानी आठ छः अड़तालीस, तो इसका भाग तथ्य हो जाएगा अड़तालीस को अगर आठ से भाग देंगे तो छः आएगा, आठ छः अड़तालीस, और अड़तालीस को अगर छः से भाग देंगे तो कितना आएगा आठ, छः अठी अड़तालीस। झ दस गुना आठ बराबर अस्सी, यानी दस अठी अस्सी, तो इसका भाग तथ्य हो जाएगा अस्सी को अगर दस से भाग देंगे तो कितना आएगा आठ, और अस्सी को अगर आठ से भाग देंगे तो दस, दस अठी अस्सी, आठ गुना दस अस्सी, ठीक है। तो ये दोनों हो जाएगा इसका भाग तथ्य। तो इस तरह से प्रश्न एक और दो हल कर लेंगे।